यह पूरी बायो E3 policy ही आपने जैसा की बोला E3 मतलब environment, then economy and employment. So environment एक उसका major focus है और बायो E3 policy का जो उद्देश है वो environmental friendly technologies लाना जिनसे हम इस तरह की समस्या जैसे plastic waste का disposal यह हल कर सकें. इस policy में actually plastic waste disposal के लिए भी program है जिनमें different kind of microbes will be explored and the promising microbes will be selected for further technology development for disposal of the plastic. Second, कुछ enzymes भी plastic के degradation में काम करते हैं तो उस तरह के microbes का search किया जाएगा जिनके पास उस promising enzymes हैं जो effectively and efficiently plastic waste को dispose कर सकते हैं. So, इसके अलावा bio e3 policy में हम bio therapeutics पर भी focus कर रहे हैं, bio fuel पर भी focus कर रहे हैं. So, हमें उम्मीद है कि ये bio e3 policy के जरिए नए हमें solutions मिलेंगे जो bio economy जिसका हमने target fix किया है 300 billion dollar by 2030 उसको हम achieve कर पाएंगे and it will be contributing in विक्सित भारत by 2047. Bio AI है अब भी गोटे concept notice आवर अच्छी, concept क्लारीटी अच्छी किन्तु एथेरे कामकरिया पाएं हले आमकु डाक्तर माने कर सहजोगी दरकार, इंजिनियर माने दरकार, एभां लाइप साइन्टिस्ट माने कर दरकार. जहतु यहाँ गोटे इंटरडिसिप्लिनेरी सब्जेक्ट तेवनु एथेरे कामकरिया पाएं ओडिसार होस्पिटल तरिथिवा डाक्तर माने, पेसेंट माने भी तांकरा सहमति देवे, डेटा गोटे सेंट्रलाइस्टोरेज सर्भरे आनलाइज हब, आमारो computer scientist माने को अधर इवल्वेट करिवे, जे इटा को एही मोडल को नहीं करें, आमें सिधा पेसेंट माने भागो जाई पारिवा कि नाई, तो मोह हिसाबरे बायो एई हब होल्स बरी ब्राइट फ्यूचर एबंग एथेरे आमें समस्ते जगदान दबा दरकार एबंग यहाँ फड़ कर रहे हैं क्रिशी में, वो कम होंगी और जो अभी ऐसे हमारे यूथ को लग रहा है कि हमें क्रिशी में उतनी आय नहीं हैं, वेदर जो इवेंट्स हो रहे हैं उसकी वज़े से बहुत नुकसान होता है, लेकिन अगर हम बायो एथरी पॉलिसी की मदद से इन चीजों को कम क कर पाते हैं, तो अभी की जनेरेशन के साथ साथ हम आगे आने वाली जनेरेशन को भी मोटिवेट कर सकते हैं, कि क्रिशी हमारी कंट्री के लिए एक इंटेग्रल पार्ट है, क्रिशी एक इंडस्ट्री की तरह डेवलप होगा, हम लोग अपने तेश को आत्म निर्भर बना पाएं, कि हमें किसी और के ओपर डिपेंड ना करना पड़े, हमें अपने जितना लैंड अवैलिबल है, तक्नीकी मदद के जरिए हम और जादा से जादा प्रड्यूस कर पाएं, अच्छी क्वालिटी का प्रड्यूस कर पाए और उसके अच्छे हमें कॉस्ट मिले, दाम मिले, अंतराश्ट्रियस थर पर भी, ताकि इससे जादा आए हो सके, जितनी जादा आए होगी हम जादा से जादा यूथ को मोटिवेट कर पाएंगे कि वो क्रिशी को चुने और कंटिन्यू करें, सब जो सेक्टर्स हैं वो उत इंपोर्टेंट सेक्टर है, जो ग्रॉस वैल्यू आड़ेड में बहुत आड करता है, तो हमें इसको आगे ले जाना पड़ेगा, और बायो इथरी पॉलिसी इसको करने के लिए वचन बद है, हम लोग इसके लिए पूरी कोशिश करेंगे, और इसमें आप सबका सहयोग च हमने को चांथी, सेटा कों करिवो, जे अमरो जेत्ते गुडाय दिन्सों होची, जो रिसर्च चालची बा जो अमरो बायो मानिफेक्चरिंग होची, सेटिर आमें अर्टिफिसाल इंटेलिजेंस यूज करीगी, आमें कॉन आगुकू काम करी परिया, तापर एटाला प्रस्तावर होईजी, सो आएले स्तरुफरू काण प्रस्ताव दिया जाईजी, जे ओडिशा गुड़मेंटर जो डिपार्टमेंट अब साइन्स यूज टेक्नोलोजी होची, सेंबने गोटे अमसे तो मिसी करिया होचाऊं चांथी, जे गोटेला बायो अमरो निलाद्रिबायर तांकरोडे दी अकर जागा आची, जोटी समाने बिल्दिंग करिभे, अव सेथी आमरो इन्क्युवेशन सेंटर होचाऊं बायो मानुफेक्चरिंग होचाऊं आउटे बायो a.i.h. जोटी आमरो भला कॉम्पुटेशनल पावर रही भे आउव अ तांकर जो sequencing data हो तांकर जो mutation आची आपन जानी थीवे cancer वढ़िया रोग म्यूटेशन दू आम डीने म्यूटेशन दू अचाधन था ही थाए त्यानु आमें सेशव डाक्टा को नहींगी क्यमें तोटे प्रेडिक्शन करी पारिवा जे एई लोकरो कॉन ट्रिटमेंट दरकार जाने आमें जो दी कोही वाजे सेठी जान करो एक्सरे रिपोर्ट आशी वो सिटी रिपोर्ट आशी वो सेटा हूँ जाने स्पेशालिस्ट डॉक्टर दिल्ली रे हाऊ किमबा अन्य जागा रे हाऊ चेड़ा बहसीक में तो भाले की से देखी कि तारो प्रेक्सिक्यूशन ठीए सेटो देई परिवे करन आपन देखूं तो डाक्तर मन जो अच्छन दी गांग ओल्ड सेमन्त यते स्पेशालिस्ट नो थी तैनो एटा आमें चेस्टा करीवा जे किमिती से लोकों को आमें साज्यों करीवा जादी आपनों को आमों वीडियो टी भल ले गिला तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करीवा कुछ जमा भी भूलन तो नहीं